अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं आपको welcome करता हूं mgt510 के लेक्चर नंबर 25 में। लेक्चर नंबर 25 का मेन टाइटल है ISO 9001 2000 clause number 7, जो कि रिलेटेड है product product realization and customer related process में। इस लेक्चर के अंदर जो हाईलाइटेड नोट्स मैं यूज़ कर रहा हूँ, अगर ये आप हासिल करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा ईमेल आईडी मौजूद है, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मौजूद है, उससे हमसे कॉन्टैक्ट कर रहे हैं, मैं या मेरी टीम का कोई भी बंदा आपको ये नोट्स प्रोवाइड कर देगा। आज के लेक्चर में टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं उसमें नंबर वन टॉपिक होगा प्रोडक्ट रियलाइजेशन, सेकंड टॉपिक हमारा होगा customer related process, third topic हमारा होगा डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट प्लानिंग। हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल की वीडियोस को देखते हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अदर स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आने वाले दिनों में आपको पास पेपर से रिलेटेड जो क्यूरीज वगैरह आपकी आएँ उन पर रिस्पॉन्ड किया जाए और आपको पास पेपर प्रोवाइड किए जाएँ ताकि आप एक अच्छी सी जी पी ए जो है vu इस पर vu के प्लेटफॉर्म पे आप अचीव कर सकें। तो आइए अपने इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। आज के लेक्चर में जो हमारा पहला टॉपिक है वो है product realization and planning of the product realization. अगर मैं ये लेक्चर आपको स्क्रॉल करके दिखाऊं तो ये लेक्चर तकरीबन 10 पेजेस का लेक्चर है, तो इतना ज़्यादा लेक्चर, इसमें बहुत ज़्यादा डिटेल डिफाइन की गई है और लेक्चर नंबर 21 से लेके 30 तक जो लेक्चर्स हैं ये सारे ISO 9001 के रिलेटेड हैं और बहुत ज़्यादा स्टूडेंट जो हैं इसको लेके कंफ्यूज हो रहे होते हैं कि ये हमारे समझ में नहीं आ रहा कि ये सारी एक जैसे टॉपिक्स हैं, एक जैसी बातें हो रही हैं, तो इसकी तैयारी हमने कैसे करनी है, किस तरीके से करना है। तो इसी चैनल के ऊपर अगर आप प्लेलिस्ट में जाएंगे और क्विज के सेक्शन में जाएंगे तो mgt510 से रिलेटेड मैंने हर लेक्चर की इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं और mcqs हैं उसकी रिलेटेड वीडियोस भी बनाई हैं, तो वो वीडियो देखकर आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जैसे आप लेक्चर नंबर 25 ले रहे हैं तो इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं वो वहाँ से आप देख सकते हैं और उनकी तैयारी कर सकते हैं। तो आइए अपने लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। प्रोडक्ट हमारा पहला टॉपिक है प्रोडक्ट रियलाइजेशन, प्लानिंग और प्रोडक्ट रियलाइजेशन के प्रोडक्ट रियलाइजेशन की प्रैक्टिस या प्लानिंग किस तरीके से आप करते हैं। यहाँ पे तो organization shall plan and develop the process need for product realization, कि ऑर्गेनाइजेशन जो है उसको चाहिए कि वो क्या करे कि एक प्लान बनाए और डेवलप करे प्रोसेसेस को जिससे वो प्रोडक्ट रियलाइजेशन की ज़रूरत को पूरा कर सके। In planning product realization the organization shall determine the following appropriate, यानी कि ये स्टेप जो हैं वो ऑर्गेनाइजेशन अगर प्रोडक्ट रियलाइजेशन को प्लानिंग कर रही है तो उसमें ये स्टेप जो हैं उनको फॉलो करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिसमें पहले है कि क्वालिटी ऑब्जेक्ट की क्या रिक्वायरमेंट है प्रोडक्ट के लिए, उसके बाद एक प्रोसेस आपको इस्टेब्लिश करने की ज़रूरत है, डॉक्यूमेंट्स बनाने की ज़रूरत है, आपको रिसोर्सेज रिसोर्सेज प्रोवाइड करने की ज़रूरत है स्पेसिफिक टू जिस प्रोडक्ट की आप प्रोडक्ट रियलाइजेशन कर रहे हैं। उसके बाद आपने जो है वेरिफिकेशन करनी है, वैलिडेशन करनी है, मॉनिटरिंग करनी है, इंस्पेक्शन करनी है और टेस्ट एक्टिविटीज़ जो है उनको स्पेसिफिक प्रोडक्ट के लिए आपने इन सब चीज़ों को, इन तमाम स्टेप को।
सॉरी, इन तमाम स्टेप्स को जो है आपने पूरा करना है और इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना है कि ये प्रोडक्ट जो है वो उसके क्राइटेरिया के एक्सेप्शंस के अकॉर्डिंग हो। Record needed to provide evidence at the realization process and resulting product meet requirement. आपको जो है इन तमाम प्रोसेसेस का जो है पूरा पेपर वर्क करना है, पूरा इसका रिकॉर्ड रखना है। जैसे आप उसकी टेस्ट एक्टिविटीज़ करते हैं, प्रोडक्ट का मटेरियल क्या है, उसके टेस्ट वगैरह करवाते हैं, तो उसकी जो रिपोर्ट्स है, जिस ऑर्गेनाइजेशन ने आपने टेस्ट करवाया वो ऑर्गेनाइजेशन कितनी रिलायबल है, उसके सर्टिफिकेट वगैरह, ये सारी चीज़ें जो हैं आपको अरेंज करके रखनी है ताकि ऑडिट के टाइम पे जब वो I S O nine thousand one auditor जो है I S O nine thousand one two thousand के क्लोज नंबर सेवन को जब वो ऑडिट कर रहा होगा तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स जो है वो आपसे मांग सकता है। जनरल गाइडेंस की यहाँ पे बात कर लेते हैं। देखें ये बहुत ज़्यादा डिटेल दी हुई है और इसमें बहुत ज़्यादा हार्ड वर्ड्स भी यूज़ किए हैं जो कि स्टूडेंट के लिए अंडरस्टैंड करना मुश्किल है। तो मैंने क्या किया है कि स्टिकी नोट्स बना के बहुत ईजी वर्डिंग में यहाँ पर आपको लिख दिया और एक रियल लाइफ एग्जाम्पल भी इसमें इंक्लूड की है जिसे आपको ईजिली ये समझ में आ जाएगा। तो अगर हम जनरल गाइडलाइन की बात करें, quality requirement are about how task are done while quality objective measure when achieved. Quality requirement से मुराद ये है कि किस तरीके से जो है एक काम को आप मुकम्मल कर रहे हैं और क्वालिटी ऑब्जेक्टिव से है कि आप क्या आपको अचीव हो रहा है। यानी कि आपने अगर उस प्रोडक्ट को अच्छा बनाना था, उसकी क्वालिटी ऐसी बनानी थी कि वो दस साल तक काम करे और वो अगर काम कर गया तो ये चीज़ें हैं कि आपका ऑब्जेक्टिव पूरा हो गया। एक ऑर्गेनाइजेशन जो है नेटवर्क और प्रोसेसेस के मुताबिक होती है, जैसे बहुत ज़्यादा नेटवर्क होते हैं ना, इसी तरीके से एक ऑर्गेनाइजेशन होती है where output of one become input of other, जहाँ पर एक आउटपुट जो है दूसरे प्रोसेस की इनपुट बन जाती है। Process have input, activities and output. जो एक प्रोसेसेस होते हैं उसकी इनपुट्स भी होती है, एक्टिविटीज़ भी होती हैं और आउटपुट भी होता है। Realization process create value like making a product. Realization का मतलब क्या होता है रियलाइजेशन प्रोसेस का कि एक वैल्यू क्रिएट कर रही है, एक प्रोडक्ट क्रिएट करके आपको दे रही है। While support processes like management are needed but don't directly add value. Support processes जैसे होते हैं, मैनेजमेंट होती है, सारी चीज़ें जो होती हैं उनकी बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट बनाने के अंदर उनकी मेन नीड नहीं होती, लेकिन वो डायरेक्टली ऐड वैल्यू कर रहे होते हैं। एग्जाम्पल ले लेते हैं, मेकिंग अ केक, जो आप एक केक बना रहे हैं तो वो रियलाइजेशन है, उसको जो है इंग्रेडिएंट चाहिए, जैसे कि इनपुट चाहिए, बेकिंग वगैरह चाहिए और finish cake output. Managing inventory support, और यहाँ पे मैनेजमेंट एक केक बनाने में आप ले लें कि केक बना रहे हैं तो वो एक रियलाइजेशन प्रोसेस है, उसमें आपको इंग्रेडिएंट ज़रूरी चाहिए जो कि इनपुट्स हो गई, और बेकिंग आपने करना है ये जो है वो एक्टिविटी हो गई। तो यहाँ पे हमने रियलाइजेशन, इनपुट और एक्टिविटी जो कि हम ऊपर बात की थी उन तीनों चीज़ों की एग्जाम्पल देख ली, और एक फिनिश्ड केक जब बन के तैयार हो गया तो ये उस प्रोसेस की आउटपुट निकल के आ गई। अब यहाँ पे मैनेजमेंट कहाँ गई, तो इन्वेंट्री को मैनेज करना ये सपोर्ट हो गई, तो ये यहाँ पर जो प्रोसेस है वो मैनेजमेंट का हो गया। उसके बाद है इश्यूज टू बी कंसिडर, यानी कि कौन कौन से इश्यूज आ सकते हैं जिनको आपने कंसिडर करना है। Processes like a series of step to get things done. Processes क्या होते हैं, एक सीरीज ऑफ स्टेप्स हो रही होती है जिसके जरिए जो है काम पूरा हो रहा था। जैसे आप एक मिसाल ले लें कि अगर आप एक मामूली सी मिसाल लेते हैं कि टी शर्ट जो है गारमेंट्स कंपनी है जो कि टी शर्ट्स बनाती है, तो उसमें कोई बंदा कपड़े की कटिंग कर रहा होगा, कोई बंदा जो है वो कपड़े को सही से रख रहा होगा, कोई बंदा जो है उसके आस्तीन सी रहा होगा, कोई बंदा उसके फ्रंट सी रहा होगा, कोई बंदा उसकी कॉलर लगा रहा होगा। तो ऐसे सीरीज ऑफ प्रोसेस से गुजर के एक प्रोडक्ट जो है वो पूरा बन के तैयार होता है। Checking and improving them is important for success. उनको चेक करना, उनको इंप्रूव करना एक मॉनिटर सक्सेस है कि एक टी शर्ट बन के तो तैयार हो गई, लेकिन उसको चेक करना है कि वो सही सिली है नहीं सिली है, उस प्रोसेस के दौरान उस पर कोई दाग धब्बा तो नहीं लग गया। People play a big role to ensuring safety, skills and ideas for making things better. अब जो लोग होते हैं जो कि यहाँ पे इंस्पेक्शन कर रहे हैं, जो कि वहाँ पे स्टिचिंग कर रहे हैं, जो कि वहाँ पे कटिंग कर रहे हैं, जो प्रोसेस में हिस्सा ले रहे हैं, तो वो उनके सबसे बड़े प्रोडक्ट के जो है बनाने के अंदर वो सबसे मेन किरदार अदा करते हैं, जो कि सेफ्टी को इंश्योर कर रहे होते हैं, वो अपनी स्किल्स को अच्छे से यूज़ में लाके उस टी शर्ट्स को बना रहे होते हैं। एक एग्जांपल ले लेते हैं कि एक रेस्टोरेंट के अंदर जो है एक डिश जो है अगर बना रहे हैं तो उसमें कितने प्रोसेस इन्वॉल्व होते हैं, जैसे कि उसके जो इंग्रेडिएंट है वो बनाना, उसको कुकिंग करना, उसको सर्व करना, उसको चेकिंग करना कि उसके रिजल्ट सही है नहीं है, कस्टमर अगर बोल रहा है कि इसके अंदर मिर्चें ज़्यादा थी या मसाला तेज़ हो गया, उस चीज़ को इम्प्रूव करना और कस्टमर को अच्छी क्वालिटी देना, कस्टमर की सेटिस्फेक्शन हासिल करना, तो ये सारे चीज़ जो हैं, ये सारे इश्यूज जो हैं उनको कंसिडर करना ज़रूरी है। उसके बाद है ये हमने सेवन को डिस्कस कर लिया, ठीक है। अब हम सेवन पॉइंट वन के एक एक क्लोज को बहुत डिटेल में यहाँ पे दिया हुआ है, तो उसको हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं। जैसे मैनेजिंग प्रोसेस की यहाँ पे बात कर लेते हैं। Organization need to identify steps to make product customer want. Organization को जो है ये चाहिए कि उसने जो है स्टेप्स को देखना है कि कौन कौन से स्टेप्स जो हैं वो ज़रूरी है कस्टमर की नीड्स को पूरा करने के लिए, जैसे कि प्लानिंग है, रिसोर्सेज है, चेक है। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक बेकरी जो है वो प्लान कर रही है कि वो मेकिंग इंग्रेडिएंट बेकिंग, यानी कि वो एक बेकरी की अगर प्लानिंग आप कर रहे हो तो आप क्या करेंगे कि भाई इंग्रेडिएंट्स जो है किस तरीके से उनको मिक्स करना है, किस तरीके से उनको बेक करना है और कौन सी रिसोर्सेज चाहिए होंगी, जैसे कि ओवन चाहिए होगा, इंग्रेडिएंट चाहिए होगा केक बनाने के लिए। तो ये सारी चीज़ों को, वो सारी चीज़ें लेने के बाद वो इस चीज़ को भी मेक श्योर करेंगे कि ये जो केक वो बना रहे हैं वो कस्टमर की एक्सपेक्टेशन के मुताबिक हो। उसके बाद है planning for process input and output and review. अब यहाँ पे देखते हैं इनपुट वर्ड जो हमने ऊपर देखा भी है कि इनपुट क्या होता है, आउटपुट क्या होता है, ये सारी चीज़ें देखी। यहाँ पर एक दो उसी चीज़ों को इन्होंने बार बार डिफाइन किया हुआ है। अगर आप जो मैं आपको इस लेक्चर के अंदर इंपॉर्टेंट चीज़ें बता रहा हूँ, अगर आप वो पढ़ लेते हैं, याद कर लेते हैं, इस वीडियो को दो तीन दफ़ा देखें, अगर आप इसको समझ लेते हैं तो आप इजीली जाके क्लोज नंबर सेवन से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप इजीली कर सकते हैं, उसमें आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इतने बड़े बड़े लेक्चर सारे पढ़ेंगे तो आप तैयारी नहीं कर पाएंगे। अगर बहुत ही ब्राइट स्टूडेंट है वो कर भी रहे तो वो भूल जाएगा। Input what you start with should be clear, communicated, documented of for quality checks. Input क्या है कि आप किस चीज़ से शुरू कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें जो है आपने एक डॉक्यूमेंटेड एविडेंस में रखनी है ताकि क्वालिटी वाला जो है वो उसको अच्छे तरीके से चेक कर सके। आउटपुट्स का क्या मतलब है कि आपको क्या मिला, आपकी जो है वो इनपुट जो आपने दी थी वो सारी रिक्वायरमेंट को पूरा किया। For example a car assembly line check if part input meet specification to ensure the final car output is safe and functional. एक कार की मिसाल यहाँ पे दी गई है कि एक कार के अंदर अगर आप एक स्टीयरिंग लगा रहे हैं, ठीक है, अगर वो स्टीयरिंग सही तरीके से फिक्स नहीं हुआ तो वो स्टीयरिंग को लगाना आपकी इनपुट हो गया। अब वो स्टीयरिंग सही तरीके से फिक्स नहीं हुआ या उसका कोई नट आप लगाना भूल गए तो क्या होगा, वो स्टीयरिंग सही तरीके से काम नहीं करेगा, और स्टीयरिंग काम नहीं करेगा तो आप देख सकते हैं कि ये सेफ नहीं होगा उस ड्राइवर के लिए जो कि गाड़ी को चला रहा है, किसी भी हादसे का सबब बन सकता है। इसके बाद हम देख लेते हैं planning for process validation and changes. Product validation ensures it meet customer need. Product validation से मुराद ये होता है कि प्रोडक्ट को अच्छे तरीके से चेक किया गया है और वो कस्टमर की नीड्स और वांट्स को पूरा कर रहा है। Changes to process should be controlled and verified for effectiveness. अब जो प्रोसेस में अगर आप कुछ चेंज कर रहे हैं, ठीक है, अगर आपको कोई लग रहा है कि प्रोसेस के अंदर क्वालिटी ने, इंस्पेक्टर ने उसको चेक किया, उसने बोला भाई आपके पास तो ये मसला आ रहा है, फिर उसके बाद हायर मैनेजमेंट की मीटिंग बैठी, उन्होंने चेक किया कि हाँ यार इस प्रोसेस को कंट्रोल करना चाहिए, तो वो जो प्रोसेस में अंदर आप कंट्रोल्स लगाएंगे, चेक लगाएंगे, उस चीज़ को आप वेरीफाई करेंगे कि वो इफेक्टिवनेस पे प्रोडक्ट की असरअंदाज ना हो रही हो। फॉर एग्जाम्पल एक सॉफ्टवेयर कंपनी जो है वो नए फीचर को टेस्ट करती है तो ये उसकी वैलिडेशन हो गई। वो इंश्योर क्या करना चाहते हैं कि ये यूजर्स के लिए भी सही तरीके से काम करे एंड एनी चेंजेस मेड, और कोई भी चेंजेस उसके अंदर करेंगे तो उसको कंट्रोल करेंगे और उसको चेक करेंगे कि ये कस्टमर जो जो प्रोडक्ट है उनका जो सॉफ्टवेयर है उसको इम्प्रूव करे, ना कि उसकी क्वालिटी को ख़राब कर दे। उसके बाद हमने ये सेवन क्लोज नंबर सेवन का हमने इंट्रोडक्टरी चीज़ें देखी, उसके बाद हमने सेवन पॉइंट वन को क्लोज कर लिया। अब हम सेवन पॉइंट टू को देखेंगे। यहाँ पर सेवन पॉइंट टू क्या है, customer related processes. Customer related processes की बात कर लेते हैं। उसमें पहला सेवन पॉइंट टू पॉइंट वन का क्या क्लोज है, determine of requirement related to product. अब देखें क्लोज नंबर सेवन था I S O nine thousand one का, फिर उसका सेवन पॉइंट वन हमने क्लियर किया। अब सेवन पॉइंट टू हम क्लियर करने जा रहे हैं, तो सेवन पॉइंट टू के अंदर मजीद सब प्रोसेसेस हैं। सेवन पॉइंट टू का पहले वन देखेंगे, फिर टू देखेंगे, फिर थ्री देखेंगे, इस तरीके से हम डिटेल में जाते जाएंगे। तो सेवन पॉइंट टू क्या है, कस्टमर रिलेटेड प्रोसेस, उसका सब प्रोसेस क्या है, determination of requirement related to the product. अब आपने जो रिक्वायरमेंट है, जो कि कस्टमर की जानिब से जो रिक्वायरमेंट आई है, जैसे जैसे कि डिलीवरी, सिर्फ रिक्वायरमेंट ये नहीं है कि कस्टमर को अच्छा प्रोडक्ट चाहिए, कस्टमर तक ये प्रोडक्ट डिलीवर भी अच्छे तरीके से हो और उसकी पोस्ट डिलीवरी एक्टिविटीज़ जो हैं वो सारी ठीक तरीके से हो। जैसे एक मिसाल ले लें, आपने जो है वो एक केक जो है वो टीसीएस के थ्रू किसी को सेंड करना है, ठीक है। अब आप केक, आप टीसीएस वाला केक लेके जा रहा है, अब वो जिस गाड़ी में लेके जा रहा है उसमें इतने जंप लगे कि उसके ऊपर आपने नाम लिखवाया था, वो केक का कचूमर बन गया उस तक पहुंचते हुए, ठीक है। तो डिलीवरी जब हुई तो उस बंदे डिलीवरी तो उन्होंने करवा दी, अब टीसीएस वाले बोले कि हमने भाई डिलीवरी बहुत अच्छी करवा दी, लेकिन जो पोस्ट डिलीवरी एक्टिविटीज़ है वो अच्छी नहीं हुई। तो टीसीएस क्या करता है, मेक श्योर करता है कि उसको जो है वो फ्रिज वाली गाड़ी के अंदर भेजे और उसको जो है अच्छे तरीके से ऐसी बॉक्स में रखे जो बॉक्स ज़्यादा हिले नहीं, उसको सारी तरीके से प्रॉपरली लेके चले। तो इसी वजह यही वजह है कि टीसीएस जो है एक अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है डिलीवरी वगैरह के लिए। उसके बाद हम देख लेते हैं review of product requirement. Product requirement को आपने रिव्यू करना है कि प्रोडक्ट की रिक्वायरमेंट जो है वो डिफाइंड होनी चाहिए कि कस्टमर को क्या क्या चीज़ें चाहिए। एक मिसाल ले लें, आप अगर पिज़्ज़ा रेस्टोरेंट के अंदर जाते हैं और उसको ऑर्डर करते हैं कि वो पूछता है आपसे पिज़्ज़ा का फ्लेवर कौन सा चाहिए, आपने बोला कि चिकन फजीता चाहिए, लेकिन वो आपके लिए अफगानी टिक्का ले आया, तो ये तो उसने रिक्वायरमेंट को पूरा ही नहीं किया। तो प्रोडक्ट रिक्वायरमेंट अच्छे तरीके से डिफाइंड होनी चाहिए। Contract to order requirement defining for those previously expect are resolve. अब एक कस्टमर, आप प्रीवियसली आप गए किसी भी पिज़्ज़ा शॉप पे, आपने जो है वो चिकन फजीता ऑर्डर किया और वो अफगानी टिक्का ले आया, लेकिन आपने उस टाइम कस्टमर ने उन्होंने आपसे रिक्वेस्ट की कि हमसे गलती हो गई, आप इस चीज़ को एक्सप्रेस कर लें, इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम आप आएंगे। उन्होंने आपको सैलेड वगैरह फ्री गिफ्ट कर दिया। नेक्स्ट टाइम जब आप गए तो आपने फिर ऑर्डर किया, तो अगर वो फिर दोबारा वही चीज़ ले आए तो वो मसला होगा। यानी कि एक दफ़ा अगर कोई गलती की है उसको नेक्स्ट टाइम जो है रिजॉल्व कर लिया जाए। The organization has the ability to meet the requirement defined requirement. Organization, अब आप ऐसी शॉप के अंदर जाएं जिसके बाहर लिखा हुआ हो कि यहाँ पे जो है दुनिया का बेहतरीन पिज़्ज़ा मिलता है और सारी चीज़ें ठीक मिलती है, और आप अंदर जाके खाएं तो बिल्कुल भी टेस्ट ही ठीक ना हो। तो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो पिज़्ज़ा शॉप के अंदर या जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो कंपनी है, उसको जो रिक्वायरमेंट मिल रही है कस्टमर की तरफ से, उसके अंदर एबिलिटी हो कि उन रिक्वायरमेंट को मीट कर सके। तो ये भी I S O 9001 का 7.2.2 क्लोज कहता है। 3 क्या है, कस्टमर कम्युनिकेशन, प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन जो है सही तरीके से आप ट्रांसफ़र कर लें, इंक्वायरीज जो हैं, कस्टमर कंप्लेंट्स जो आती हैं, दूसरी चीज़ें जो आती हैं, फीडबैक जो आता है, इन सब चीज़ों पे आप अच्छे तरीके से कम्युनिकेट कर पाएँ। Process related to interested parties, interested parties क्या होते हैं कि जब आप एक प्रोडक्ट बना रहे हैं तो उसके अंदर आपके सप्लायर्स भी इंक्लूड होंगे, ठीक है, जिनसे आप मटेरियल वगैरह ख़रीद रहे होंगे, फिर जिनके ज़रिए आप भेज रहे होंगे जो डिलीवरी वगैरह हैं, तो ये आपकी इंटरेस्टेड पार्टीज़ हैं। आप मार्केट रिसर्च करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट रिक्वायरमेंट देखेंगे, कंपटीटर देखेंगे कि वो कौन से तरीके यूज़ कर रहे हैं, क्या सारी चीज़ें यूज़ कर रहे हैं, फिर आप एक बेंच मार्क बनाएंगे और फिर उसके ऊपर काम करेंगे। बेंच मार्किंग से मुराद ये होती है कि आप मिसाल ले लें, आप जो हैं आपके रिलेटिव्स के अंदर एक स्टू-, एक बच्चा है, आपका कोई कज़न है या आपको कोई फीमेल फ्रेंड है, ठीक है, उसकी सी जी पी ए जो है 3.50 आई है, तो अब आपने एक बेंचमार्क बना लिया, यार मैंने इसको क्रॉस करना है, मैंने 3.60 लेकर आनी है। इसी तरीके से ऑर्गेनाइजेशन के अंदर क्या होता है कि वो एक, जैसे कि एप्पल कंपनी है, उसके आईफोन्स बहुत अच्छे होते हैं, सैमसंग के फ़ोन्स बहुत अच्छे होते हैं, तो एक जो नया कंपटीटर आया मार्केट में वो क्या करता है कि हम यार इससे मुकाबला करेंगे और इससे अच्छा बना के देंगे, तो वो आपने एक बेंचमार्क सेट कर लिया अपने ऊपर। उसके बाद हमने 7.2 के क्लोजेस क्लियर कर दिया। अब हम 7.3 की जानिब बढ़ रहे हैं, डिजाइन जो कि है design and development planning. Design and development planning, ये देखें, ये जो बुलेट्स पॉइंट है ये इंपॉर्टेंट है, ये मैं आपके लिए हाईलाइट कर दी और आपको बता दिए। मेन चीज़ University लेवल पे क्या होती है, मेरे पास स्टूडेंट्स की बात आती है सर इतना ज़्यादा दिया हुआ है, इतना ज़्यादा कैसे पढ़ेंगे, कैसे याद करेंगे। तो मेन जो कॉन्सेप्ट है आपका कि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट प्लानिंग है, इसके अंदर क्या बात हो रही है कि भाई डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट के स्टेजेस जो हैं वो पूरी तरीके से होने चाहिए। जैसे कि आप डिज़ाइन को रिव्यू करें, उसको वेरीफाई करें, उसको वैलिडेट करें, अप्रोप्रिएट करें इस बात को कि डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट स्टेज जो है वो सही तरीके से काम कर रहा है। जैसे आपने एक डिज़ाइन बना लिया, अब वो जो सीनियर डिज़ाइनर है उसको रिव्यू करेगा, हाँ यार ठीक है। उसके बाद जब आप इस डिज़ाइन का एक प्रोडक्ट बनाएंगे तो उसकी आप वेरिफिकेशन करेंगे कि हाँ यार जो हमने डिज़ाइन बनाया था उसके हिसाब से ये ठीक है या नहीं है। उसके बाद आप उसको वैलिडेट करेंगे कि हाँ यार ये वैलिडेशन ठीक है या नहीं है। अब एक मिसाल ले लें कि आपने जो है वो गाड़ी का साइलेंसर जो है वो आगे की तरफ लगा दिया। अब आपने कोई कार देखी है जिसका साइलेंसर जो है वो आगे की तरफ लगा हो? हर किसी गाड़ी का साइलेंसर पीछे लगा हुआ होता है। हर किसी गाड़ी का दरवाज़ा जो है वो ऊपर की तरफ खुलता है या सामने की तरफ खुल जाता है। आपने दरवाज़ा नीचे की तरफ खोल दिया, अब जब भी बंदा खोल रहा है वो नीचे टकरा जाता है, वो अंदर ही नहीं जा सकता। तो ऐसा डिज़ाइन नहीं बना देना आपने जो कि वैलिडेट ही ना हो पाए, जो कि कस्टमर के लिए यूज़र फ्रेंडली ना हो, ठीक है।
उसके बाद है design failure mode and effect analysis, ये एक पूरा डॉक्यूमेंट होना चाहिए। ये कुछ रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हैं, इन डॉक्यूमेंट्स के यहाँ पे हमें नाम दिए गए हैं इसलिए हम इसकी डिटेल में नहीं जाएंगे। एमजीटी क्वालिटी मैनेजमेंट का ये इंट्रोडक्टरी कोर्स है। जब आप आगे जाके स्पेशलाइजेशन के अंदर आने वाले सेमेस्टर में मैनेजमेंट को सेलेक्ट करेंगे तो उसके अंदर आपके पास कुछ कोर्सेज आएंगे, उसके अंदर ये design failure mode and effect analysis ये कौन सा डॉक्यूमेंट होता है इसके बारे में आपको पूरी डिटेल में बताया जाएगा। रिलेशनशिप डायग्राम कौन सी होती हैं, फॉल्ट ट्री एनालिसिस क्या होते हैं। इस वक्त आपको सिर्फ ये पता होना चाहिए कि डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट प्रोसेस के अंदर कौन-कौन से डॉक्यूमेंट यूज होते हैं। हाँ, अगर आप इसको मजीद डिटेल में देखना चाहते हैं तो design failure mode and effect analysis लिखकर आप यूट्यूब में सिंपल उर्दू या हिंदी एक्सप्लेनेशन लिख सकते हैं और उसको देख सकते हैं। उसके अलावा आप इसको गूगल कर सकते हैं, एक्सेल टेम्पलेट, पीडीएफ टेम्पलेट्स वगैरह इसकी देख सकते हैं अगर आपके पास टाइम है और आप अपनी स्टडी को इन्हेंस करना चाहते हैं तो। उसके बाद है डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट इनपुट्स, यहाँ पे फंक्शनल एंड परफॉर्मेंस रिक्वायरमेंट क्या है वो पूरी होनी चाहिए। जैसे कि एक कार का फंक्शन क्या है कि एक कार को किस तरीके से फंक्शन करना चाहिए, उसकी परफॉर्मेंस की रिक्वायरमेंट ये है कि वो, अ, 10 सेकंड के अंदर जो है वो 100 की स्पीड पे पहुंच जाए, ठीक है, तो ऐसा फंक्शन उसके अंदर होना चाहिए, ऐसी उसकी परफॉर्मेंस होनी चाहिए। स्टेचुरी एंड रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट पूरी होनी चाहिए। रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट से मुराद ये है कि एक कार के अंदर अगर एक्सीडेंट हो जाए तो एयरबैग आपने सुना होगा, तो रेगु-, ये कानूनी रिक्वायरमेंट है कि कार के अंदर एयरबैग होना चाहिए। अब वो पूरी रिक्वायरमेंट जो है, जो कंपनी जो ऑर्गेनाइजेशन ये कार बना रही है उसको ये रिक्वायरमेंट पूरी करनी ज़रूरी है। जहाँ पे एप्लीकेबल हो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जानी चाहिए, पिछले सिमिलर डिज़ाइन से उसको देखना चाहिए। उसके बाद है डिज़ाइन एंड और डेवलपमेंट गाइडेंस। अब ये बहुत ज़्यादा पॉइंट्स दिए हुए थे तो इसके लिए मैंने आपके लिए समराइज़ कर दिया। Organization must identify inputs impacting product design like internal policies and customer design. Organization जो है वो इस चीज़ को आइडेंटिफाई करे कि प्रोडक्ट डिज़ाइन जो है वो इंटरनल पॉलिसीज और कस्टमर नीड्स के मुताबिक हो। Design output must meet specification customer expectation. जो डिज़ाइन की आउटपुट निकल के आया वो कस्टमर की स्पेसिफिकेशन और कस्टमर की एक्सपेक्टेशन को मीट करे। फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल लेते हैं, a car company consider customer need. एक कार कंपनी क्या करती है, वो कस्टमर से इनपुट लेती है कि आपको किस डिज़ाइन की कार चाहिए, कस्टमर से फीडबैक लेती है, उनसे पूछती है। उसके बाद क्या करती है, वो इस चीज़ को मेक श्योर करती है कि वो सेफ्टी स्टैंडर्ड के मुताबिक हो और कस्टमर ने जो रिक्वायरमेंट दी थी उसके मुताबिक भी हो। जैसे कि एक सिंपल सी मिसाल ले लें, आप कार खरीदते हैं तो आपसे बिल्कुल नॉर्मल सी मिसाल है, आपसे उसका कलर पूछा जाता है कि सिल्वर कलर चाहिए, गोल्डन कलर चाहिए, ब्लैक चाहिए, वाइट चाहिए, किस तरीके से आपको कलर चाहिए, तो आप पूछ के फिर करते हैं। उसके बाद क्या है, मीट, अगला हमारा टॉपिक है डिज़ाइन और डेवलपमेंट आउटपुट्स। इसमें क्या है, meet the input requirement for design development, वही चीज़ दोबारा आ रही है जो ऊपर डिस्कस करके हैं, provide appropriate information purchasing product and service provision. अब आउटपुट के लिए, डिज़ाइन डेवलपमेंट आउटपुट के लिए आपको कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए कि आपने किन चीज़ों को परचेज करना है, प्रोडक्शन के लिए आपको क्या चीज़ें चाहिए होंगी, सर्विस के लिए आपको क्या चीज़ें चाहिए होंगी, तो इन चीज़ों का आपने करना है। Design and development output meeting verification and validation goal. अब डिज़ाइन आपने कर ली चीज़ें, अब वही चीज़ आप बना रहे हैं तो उसमें आपने ये देखना है कि आपने वेरीफाई करना है कि जो आउट चीज़ें उसके अंदर लग रही हैं, जो सारी चीज़ें हो रही हैं, वो अपने गोल को पूरा कर रही हैं या नहीं कर रही। जैसे एक मिसाल ले लें कि गेट के अंदर जो है आपने स्प्रिंग लगाया है वो सही है या नहीं है, जो हैंडल लगाया है जिसको प्रेस करके उसको खोल रहे हैं वो ठीक है या नहीं है। ऐसा तो नहीं कि दूसरी दफ़ा कस्टमर खोलेगा तो हैंडल ही कस्टमर के हाथ में आ जाएगा और वो दरवाज़ा खोलने के लिए बेचारा शीशे तोड़ रहा होगा। तो ये सारी चीज़ें जो है आपने एवेल्यूशन करनी है, पोटेंशियल हैजर्ड तो नहीं है, कोई प्रोडक्ट के अंदर फेलियर तो नहीं है, ये सारी चीज़ें आपने देखनी है। उसके बाद है डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट रिव्यू। आपने पूरा जो डिज़ाइन बनाया है उसको रिव्यू करना है, उसको चेक कर करके देखना है। गाड़ी जैसे आपके पास आती है तो उसको पहले चेक करते हैं, गेट को खोल बंद करके देखते हैं। अगर दस सेकंड में वो सौ की स्पीड पर जा रही है तो उसको चला चला के देखते हैं कि हाँ यार ये अपनी रिक्वायरमेंट पूरी कर रही है या नहीं कर रही। उसके बाद है परचेजिंग प्रोसेस। परचेजिंग प्रोसेस के क्या आता है, आपने आइडेंटिफिकेशन देखनी है कि कस्टमर की नीड्स क्या हैं, टोटल कॉस्ट क्या है जितने हमने परचेज प्रोडक्ट किया है, परफॉर्मेंस उसके अकाउंट में लेनी है, प्राइस लेनी है, डिलीवरी को वेरीफाई करना है कि डिलीवरी टाइम पे हो, ठीक हो, टूटे हुए ना हो, एक सेफ्टी प्रोसीजर के साथ हो। आपने वेरिफिकेशन करनी है जो परचेज प्रोडक्ट की आपने क्वालिटी चेक की थी वो क्वालिटी ठीक है या नहीं है, परचेज डॉक्यूमेंटेशन आपने संभाल के रखनी है ताकि ऑडिटर मांगे तो आप उसको दिखा सकें। उसके बाद परचेजिंग इन्फॉर्मेशन वही सही है, डॉक्यूमेंट्स वगैरह और रिक्वायरमेंट सारी आपने प्रोवाइड करनी है। उसके बाद सप्लायर जो है, आपने जो सप्लायर जिनसे आप ले रहे हैं उनको रेलिवेंट एक्सपीरियंस देखना है। एक मिसाल ले लें कि एयरबैग जो है वो आप एक सप्लायर से ख़रीद रहे हैं, ठीक है, अब उसका अपने एक्सपीरियंस देखना है कि एयरबैग बनाने में उसका कितना एक्सपीरियंस है। उसको कोई ऐसा तो नहीं कि उसने कुछ कार के अंदर एयरबैग बनाया और वो एक्सीडेंट के टाइम पे खुले ना हो, उसकी प्रोडक्ट क्वालिटी क्या है, सर्विस एंड सपोर्ट कैपेबिलिटी क्या है। आपने क्या करना है, परचेजिंग हमेशा क्वालिफाइड सप्लायर से करनी है, लॉजिस्टिक रिक्वायरमेंट को पूरा करना है, प्रोडक्ट की आइडेंटिफिकेशन को देखना है, ट्रेसिबिलिटी करनी है प्रोडक्ट की, डॉक्यूमेंटेशन रिकॉर्ड रखना है। ट्रेसिबिलिटी से मुराद क्या है कि आपने उनसे एक सैंपल ले लिया, उस सैंपल को अच्छी तरीके से टेस्ट किया, अपने इंजीनियर्स को दिखाया, उसको गाड़ी में लगा के उसको टेस्ट करके देखा, सारी चीज़ देखी, वो प्रोडक्ट जो है वो सारी रिक्वायरमेंट को पूरा कर गया। अब उस आपने क्या किया, उस सैंपल्स को संभाल के रख लिया। अब जब आप अपने सप्लायर से प्रोडक्ट ले रहे हैं तो उस सैंपल के साथ आप रेगुलर इंटरवल में उसको मैच करके देखेंगे कि हाँ यार जो प्रोडक्ट हमें ये दे रहा है ये वही प्रोडक्ट है, इसके क्वालिटी स्टैंडर्ड वही है जो हमें इसने पहले दफ़ा दिया था, तो उसको हम ट्रेसेबिलिटी कहते हैं इस प्रोसेस को। उसके बाद हमारा लास्ट है seven point four point three verification of purchase product. Verification किस तरीके से करेंगे, तो organisation must check purchase product meet requirement. Organisation को ये चीज़ चेक करना ज़रूरी है कि जो प्रोडक्ट है वो रिक्वायरमेंट को पूरा कर रहा हो। If verifying at the supplier arrangement should be stated. आपने क्या करना है, सप्लायर का अरेंजमेंट, सप्लायर जो है वो अरेंजमेंट करेगा वेरिफिकेशन की। जैसे कि एक रेस्टोरेंट जो है वो check ingredient must standard before using them. एक रेस्टोरेंट जो है वो इस चीज़ को मेक श्योर करता है कि जो इंग्रेडिएंट्स वो यूज़ कर रहा है खाना पकाने के अंदर, जो मसाले वो डाल रहा है, जो मिर्चें वो इस्तेमाल कर रहा है, सब्जियां इस्तेमाल कर रहा है, गोश्त इस्तेमाल कर रहा है, वो साफ़ सुथरा हो, स्टैंडर्ड के मुताबिक हो, सही है। अब क्या होता है कि फूड इंस्पेक्टर अचानक से किसी भी रेस्टोरेंट पे छापा मारते हैं तो वो खुद लेके नहीं जाते कि भाई पहले सप्लायर को बुलाओ। वो जहाँ पे जो चीज़ें होती हैं उस रेस्टोरेंट का काम होता है, उस रेस्टोरेंट के मैनेजर का काम होता है कि वो चेक करवाए कि हाँ ये सारी चीज़ें ठीक हैं नहीं हैं सारी। अगर आप यहाँ पर कार के सिलसिले में क्या होगा या कोई मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री के सिलसिले में क्या होगा कि आप अगर किसी लोकल फर्म से खरीद रहे हैं तो आप उनके पास विजिट करेंगे, उनकी क्वालिटी वगैरह को सारी चीज़ों को वेरीफाई करेंगे।
तो गाइज़ ये था आज का लेक्चर, आई होप तो समझ में आया होगा आपको। बहुत बड़ा लेक्चर था, लेकिन मैंने कोशिश की है समराइज फॉर्म में आपको इसी तरीके से समझा पाऊँ। अगर आपको ये हाईलाइटेड नोट्स चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी मौजूद है, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मौजूद है, ईमेल करेंगे सिंपली तो आपको ये नोट्स मिल जाएंगे। व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करके एडमिन को मैसेज कर दें, इंशाल्लाह मैं या मेरी टीम का कोई भी बंदा आपको ये नोट्स प्रोवाइड कर देगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक दुआओं में याद रखिएगा।